आज की वीडियो में 4 February 2022 के Current Affair को डिस्कस करेंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है, इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 किसके द्वारा जारी की गई है? तो इसका सही उत्तर option D R R A G यानी कि rights and risk analysis group के द्वारा। तो इंडिया प्रेस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 इसको रिलीज़ करा है rights and risk analysis group यानी कि आर आर ए जी। तो इस रिपोर्ट में जर्नलिस्ट एंड मीडिया ऑर्गेनाइजेशन को किस स्टेट में सबसे ज़्यादा टारगेट किया गया है उसके बारे में बताया गया है। तो सबसे ज़्यादा जो जर्नलिस्ट एंड मीडिया ऑर्गेनाइजेशन को टारगेट किया गया है जम्मू एंड कश्मीर में 25 जर्नलिस्ट एंड मीडिया ऑर्गेनाइजेशन को टारगेट किया गया था 2021 में, ठीक है। दूसरे नंबर पे उत्तर प्रदेश जहाँ पे 23, मध्य प्रदेश तीसरे नंबर पे है एंड चौथे नंबर पे है त्रिपुरा, ठीक है। अगर बात करते हैं तो टोटल 6 जर्नलिस्ट की मौत हुई थी 2021 में एंड 128 को अटैक किया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में चर्चा में रहे पोलावट्टा निम्नलिखित में से क्या है जिसकी खोज C M F R I ने की है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है फिश स्पेसीज यानी कि मछली की प्रजाति है। तो रिसेंटली न्यू फिश स्पेसीज जिसका नाम है स्कोम्बेरॉइड्स पेलाजिकस, इसकी खोज की गई है C M F R I के द्वारा यानी कि central marine fisheries research institute के द्वारा। एंड इसको कहाँ पे खोज की गई है? तो इंडियन कोस्ट में, ठीक है। और इस फिश स्पीसीज को लोकली जाना जाता है पोलावट्टा के नाम से। क्वेश्चन है, परम परवेगा सुपर कंप्यूटर किस संस्था ने स्थापित और चालू किया है? Which institute has installed and commissioned Param Pravega super computer? तो इसका सही उत्तर option B I I S C यानी कि Indian institute of science Bengaluru, ठीक है। तो परम परवेगा ये one of the most powerful super computers है इंडिया का एंड इसको इंस्टॉल्ड एंड कमीशन किया गया है आई I S C Bengaluru में, ठीक है। तो इस सुपर कंप्यूटर को डिज़ाइन करा है centre for development of advanced computing यानी कि सी डेक ने। तो इसको कमीशन किया गया under national super computing mission जिसको लॉन्च करा गया था 2015 में। अगर बात करते हैं दुनिया में, तो दुनिया में मोस्ट पावरफुल सुपर कंप्यूटर कौन सा है जिसका नाम है फुगाकू एंड ये जापान का सुपर कंप्यूटर है। तो इंडिया में टॉप 50 में दो सुपर कंप्यूटर है, परम सिद्धि ए आई जिसकी रैंक है 63, दूसरा है मिहिर, इसकी रैंक है 146। अगला क्वेश्चन है, दुनिया की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली फ्लाइंग बोट को कहाँ लॉन्च की जाएगी? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है दुबई में, ठीक है। तो इस फ्लाइंग बोट का नाम होगा the jet and ये दुनिया का पहला बोट होगा जो हाइड्रोजन से चलेंगे, ठीक है। एंड इसको लॉन्च किया जाएगा दुबई में। तो दुबई ये यूएई का एक शहर है, मैप में आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसकी कैपिटल है अबू धाबी एंड करेंसी है दिरहम।
अगला क्वेश्चन है, नासा किस वर्ष तक इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को रिटायर करने की प्लान बना रहा है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी 2031 तक, ठीक है। तो नासा जो ये 2031 तक इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन यानी कि अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन, इसको 2031 तक मतलब रिटायर कर दिया जाएगा एंड इसको क्रैश किया जाएगा पैसिफिक ओशन में 2031 में, ठीक है, जनवरी 2031 में। तो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन ये एक स्पेस स्टेशन है जो कि लोअर अर्थ ऑर्बिट में है, ठीक है। इसको लॉन्च किया गया था 1998 में एंड इसमें फाइव स्पेस एजेंसी शामिल है, नासा यूएसए का, जाक्सा जापान का, रोस्कोस्मोस रसिया का, सीएसए यानी कि कैनेडियन स्पेस एजेंसी कनाडा का, ईएसए यानी कि यूरोपियन स्पेस एजेंसी यूरोप का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आईबीबीआई के अध्यक्ष यानी कि चेयरमैन के रूप में किसे अपॉइंट किया गया है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी रवि मित्तल को। तो रवि मित्तल जो कि फॉर्मर स्पोर्ट्स सेक्रेटरी थे, इनको रिसेंटली चेयरपर्सन अपॉइंट किया गया है insolvency and bankruptcy board of India यानी कि आईबीबीआई के। एंड इसको अपॉइंट करा है appointment committee of the cabinet ने। इनका जो टेन्योर यानी कि कार्यकाल होगा ये पाँच साल का होगा या फिर एज ऑफ 65 ईयर्स। तो आईबीबीआई इसको हिंदी में कहते हैं भारतीय दिवाला और शोधन अक्षमता बोर्ड। इसका फॉर्मेशन हुआ था दो हज़ार सोलह में एंड इसको सेटअप किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ कॉरपोरेट अफेयर्स के द्वारा, ठीक है। और ये रेगुलेट करता है इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स को, यानी कि यह दिवाला पेशेवर्स को नियंत्रित करता है। अगला क्वेश्चन है, नेक्टर ने केसर की खेती के लिए किस राज्य में कुछ स्थानों की पहचान की है? Nectar has identified few location in which state for saffron cultivation. तो इसका सही उत्तर option D Meghalaya and Arunachal Pradesh. तो रिसेंटली नेक्टर ने कुछ लोकेशन को आइडेंटिफाई किया है मेघालय एंड अरुणाचल प्रदेश के, जहाँ पे सेफ्रॉन को कल्टीवेट किया जा सके। तो मेघालय के कुछ स्थान हैं जैसे कि चेरापूंजी, मौसमी, मौसमई एंड ललिंग टॉप, ठीक है। तो ये कुछ स्थान है मेघालय के जिसको सेफ्रॉन कल्टीवेशन के लिए आइडेंटिफाई किया गया है नेक्टर के द्वारा, ठीक है। एंड ये सारे जो प्लेसेस हैं इसको आइडेंटिफाई किया गया है under the saffron bowl project and इस सेफ्रॉन बॉल प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था नेक्टर के ही द्वारा, ठीक है। तो नेक्टर यानी कि North East Centre for Technology Application and Reach, ये एक ऑटोनोमी सोसाइटी है एंड इसको सेटअप किया गया था under Department of Science and Technology के, ठीक है।
तो अगर हम सेफ्रॉन की बात करते हैं तो कश्मीरी सेफ्रॉन जिसको 2020 में जीआई टैग दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, बीजिंग शीतकालीन ओलंपिक में भाग लेने वाले एकमात्र भारतीय एथलीट कौन होंगे? Who will be the only Indian athlete to compete in Beijing Winter Olympics? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है एम डी आरिफ खान। तो एम डी आरिफ खान जो कि एक अल्पाइन स्कीइंग एथलीट है फ्रॉम जम्मू एंड कश्मीर, ये बीजिंग ओलंपिक यानी कि बीजिंग विंटर ओलंपिक 2022 में पार्टिसिपेट करने वाले एकमात्र एथलीट होंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, ICC spirit of cricket award 2021 के विनर कौन बने हैं? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन डी डेरिल मिशेल। तो ICC spirit of cricketer award 2021 के विनर बने हैं डेरिल मिशेल, जो कि न्यूजीलैंड के क्रिकेट खिलाड़ी हैं, ठीक है। तो कुछ आईसीसी के अवार्ड को रिवीजन कर लेते हैं। तो ICC men's cricketer of the year 2021 से सम्मानित किया गया है शाहीन अफरीदी को, जो कि पाकिस्तान के खिलाड़ी हैं। ICC women's cricketer of the year 2021 इस अवार्ड को जीता है स्मृति मंधाना, जो कि इंडिया से हैं। ICC test men's cricketer of the year 2021 से सम्मानित किया गया है जो रूट को, जो कि इंग्लैंड से हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, कौन आईसीसी अंडर 19 विश्व कप में शतक बनाने वाले तीसरे भारतीय कैप्टन यानी कि इंडियन कैप्टन बन गए हैं? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी यश धूल। तो यश धूल जो कि थर्ड इंडियन कैप्टन बने हैं, जो कि आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप में शतक लगाए हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, हर साल विश्व अंतर्धार्मिक सद्भाव सप्ताह यानी कि वर्ल्ड इंटरफेथ हार्मनी वीक कब मनाया जाता है? तो इसका सही उत्तर ऑप्शन है फरवरी के फर्स्ट वीक को हर साल world interfaith harmony week celebrate किया जाता है, ताकि जो अलग-अलग रिलीजन है उनके बीच एक पीस एंड हार्मनी बना रहे, ठीक है। तो इसको डेजिग्नेट किया गया था यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के द्वारा 2010 में, एंड इस बार इसकी थीम है 2022 में faith and spiritual leadership to combat stigma and conflict during pandemic recovery.